RANCHI के सेंट जेवियर्स स्कूल ने हेयर कट ठीक नहीं होने के कारण दसवीं के बावन छात्रों को परीक्षा देने से रोक दिया। बच्चों को दसवीं की प्री बोर्ड परीक्षा में इसलिए शामिल नहीं होने दिया गया क्योंकि उनका हेयर कट ठीक नहीं था। मामला तूल पकड़ने के बाद स्कूल के वाइस प्रिंसिपल ने कहा कि बच्चे फैंसी हेयर स्टाइल रख रहे हैं, जो स्कूल नियमों का उल्लंघन है। इन छात्रों को पहले भी कई बार चेतावनी दी गई थी, लेकिन इनमें कोई सुधार नहीं हुआ। स्कूल प्रबंधन ने बाद में इनकी परीक्षा लेने का शेड्यूल जारी कर दिया है।
दरअसल बात यह है कि शनिवार का दिन 6 जनवरी को आ, हमारे ये बच्चे क्लास टेन के परीक्षा लिखने के लिए हमारे विद्यालय आए थे और असेंबली के दरमियान हम लोगों ने पाया कि कुछ बच्चों के जो बाल हैं वे काफ़ी शैबी थे, लंबे थे और पहले से भी उनको हम लोगों ने काफ़ी रिमाइंडर्स दिए थे। ऐसा नहीं कि सिर्फ क्लास टेंथ के लिए, लेकिन अन्य बच्चों को भी हम लोग शुरू से ही जब भी हमारी असेंबली होती है हम हमेशा उनको एक ideal good looking smart student की तरह आने के लिए हम लोग उनको हिदायतें देते हैं, रिमाइंडर्स देते हैं। तो उस दिन ऐसा हुआ कि कुछ बच्चे तैयार होकर के नहीं आए थे, उनके बाल लंबे लंबे थे और हम लोगों ने उन्हें रोका और रोकने के पीछे हमारा यह कभी भी इंटेंशन नहीं था कि हम लोग उसको परीक्षा नहीं लिखने दें। हम बस यही चाहते थे कि परीक्षा से भी ऊपर होता है अनुशासन। परीक्षा तो जीवन में और भी परीक्षाएं आएंगी और परीक्षा लिखने का मौका भी उनको हमेशा मिलता रहेगा और ये इंटरनल परीक्षा है और इनकी परीक्षा हम लोगों ने रद्द नहीं की है, इनको हम लोगों ने कैंसिल नहीं किया है। उनको हम लोग उस दिन नहीं लिखने दिया, इसका कारण था ताकि ये मैसेज उनके पेरेंट्स तक भी जाए कि सेंट ज़ेवियर स्कूल डोरंडा डिसिप्लिन को लेकर के बिल्कुल स्थिर है, अपनी बात को वो पत्थर की लकीर की तरह मानता है। इनकी परीक्षा हम लोग दस तारीख या दस जनवरी जो कि परसों है उसको हम लोग कराने वाले हैं।
मामले को गंभीरता से लेते हुए सोमवार को झारखंड अभिभावक संघ के अध्यक्ष अजय राय ने स्कूल प्रबंधन से मुलाकात की। आइए सुनते हैं क्या कहा अजय राय ने।
देखिए, वो बावन बच्चों का हेयर कट को लेकर के उनको उस दिन एग्जाम से वंचित किया गया और गार्जियन को भी इंटीमेट किया गया।
कि बच्चे जो आए तो थोड़ा डिसिप्लिन में आए, चूँकि इसको लेकर के जैसा फादर ने बताया कि पहले से गार्जियन को नोटिस दिया जा चुका था, इंटीमेट किया जा चुका था कि बच्चों को थोड़ा डिसिप्लिन में वो रखे, लेकिन इसके बावजूद भी बच्चे चूँकि टेंथ का वो इंटरनल एग्ज़ाम था और वहाँ पे जिस तरीके से वो आए थे वो कहीं से सही नहीं था, जैसा स्कूल प्रशासन का कहना है। लेकिन उनका सिर्फ मंशा यही थी कि गार्जियन के दिमाग में ये मैसेज ज़रूर जाए कि बच्चों को अनुशासन में रखे। और अभी जितनी जो बातें हुई काफ़ी सकारात्मक बातचीत हुई और हम लोग भी चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो है वो अनुशासन में रहे, क्योंकि हमारा खुद का बच्चा भी जो है इसी स्कूल में पढ़ता है और हम लोग कभी नहीं चाहेंगे कि हमारा बच्चा गलत दिशा में जाए। तो हम लोग बहुत सारे सुझाव जो है फादर को दिए हैं कि अनुशासन की दिशा में इस इन सब चीज़ों को इम्प्लीमेंट कराना ज़रूरी है ताकि बच्चों के बीच विकृति नहीं आए, गलत वो संगत में ना जाए और स्कूल के अंदर भी अगर वो रहते हैं तो डिसिप्लिन में रहें। साथ ही हम लोगों ने फादर से एक आग्रह ज़रूर किया है कि कम से कम कोई भी इस तरह से अनुशासनात्मक कदम उठाते हैं तो उस कदम की जानकारी पहले से गार्जियन को जाना चाहिए कि आपके बच्चे ये गलत कर रहे हैं, इसको आप ठीक ठाक कीजिए।